फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं टेलीस्कोप में इमेज बनने के एक और केस के बारे में, जिसमें हम लोग देखेंगे कि जो इमेज बनेगी, जो हमारी लार्ज इमेज बनेगी किसी भी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट की, वो डी दूरी पर बने, यानी कि डी से मेरा मतलब है 25 सेंटीमीटर, यानी कि least distance of district vision, ये बात हमें पता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? देखिए फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोग टेलीस्कोप का एक केस पढ़ चुके हैं जहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि जो इमेज बन रही थी वो इन्फिनिटी पे बन रही थी। अब इमेज जो है वो इन्फिनिटी पे कब बनती है? ऑब्वियस सी बात है कि जब ऑब्जेक्ट जो होगा वो आपका फोकस पॉइंट पे होगा। देखिए इस पिक्चर में आप लोग देख पा रहे होंगे कि जो ऑब्जेक्ट है, कहने का मतलब है जो इमेज है, जो कि पहली इमेज है जो कि ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से बनी है, वो आई पीस के फोकस पॉइंट पर है। तभी ऐसा होगा कि हमें इन्फिनिटी पे एक इमेज बनने को मिलेगी। ये बात हम लोग पहले माइक्रोस्कोप में भी कर चुके हैं, टेलीस्कोप में भी कर चुके हैं, ह्यूमन आई के अंदर भी कर चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज जाकर के देख लीजिए, तभी जाकर के आपको अच्छी तरीके से क्लियर होगा, राइट। तो यहाँ पर हम लोगों को ये देखना है कि पहले जो इमेज इन्फिनिटी पे बन रही थी, अब वो यहाँ बीच में कहीं डी पर, मतलब 25 सेंटीमीटर की दूरी पर, हमें पता है कि 25 सेंटीमीटर यानी कि डी जो है सबसे ज्यादा क्लियर विजन देता है हमें, तो वहां पर बने। तो अब उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? वेल, बहुत ईजी है, हमें इस लेंस को एडजस्ट करना पड़ेगा। ह्यूमन आई के केस में हम लोग क्या करते हैं, सिलरी मसल्स की वजह से हम लोग सेल्फ एडजस्टमेंट करते हैं। यहाँ पर हमें डायल की मदद से इस लेंस को थोड़ा सा आगे ले जाना पड़ेगा, जिससे कि ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो इमेज है, ये यहाँ ना बन के, फोकस पॉइंट पे ना बन के आगे कहीं बने, जिसकी वजह से हमें डी पर एक इमेज मिल सके। समझ रहे हैं आप क्या कर रहा हूं मैं? पहले क्या हुआ कि यहाँ पर फोकस पॉइंट पे ही थी ऑब्जेक्ट, यानी कि इमेज जो बनी थी उसकी वजह से, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से। अब क्या हो, ये थोड़ा सा आगे बढ़ जाए, जिसकी वजह से हमें डी पर वैल्यू मिल जाए, राइट। तो मैं इसको थोड़ा सा आगे ले आया, ठीक है साहब। अब यहाँ ये इमेज बन गई कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये आपकी आई रही है, लाइट रेज आ रही है, ऑब्जेक्टिव लेंस की वजह से यहाँ पे इमेज बन गई। अब ये इसमें से एक और इमेज बनेगी, मतलब ये जो इमेज है इस आई पीस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ठीक है, ऑब्जेक्ट का काम करेगी। तो अब ऑब्जेक्ट का काम करेगी तो इसमें से भी लाइट रे निकलेगी, जिसकी वजह से इमेज बनेगी। तो लाइट रे निकलेगी, पहली वाली जो क्या होगी, बिल्कुल प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी, कुछ इस तरीके से फोकस पॉइंट से गुजरेगी। दूसरी वाली ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी, यानी कि O2 से इस तरीके से गुजर जाएगी। और बढ़ा देंगे हम इसे पीछे की तरफ, यहाँ पर कहीं जाकर के आपको इंटरसेक्शन पॉइंट बनेगा, जो कि आपका कहलाएगा A double dash B double dash. मतलब ये वो मैग्नीफाइड इमेज होगी जो हमें देखने को मिलेगी किसी भी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट की, राइट। तो यहां से इस दूसरे वाले लेंस यानी कि आई पीस के बीच की जो दूरी है उसको आप लोग डी लिख सकते हैं, क्योंकि हमें डी पे ही बनाना है, क्लियर इमेज चाहिए, राइट। और इसी चीज को आप लोग वी भी लिख सकते हैं, वी ई भी लिख सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जो इमेज होती है और उससे ऑप्टिकल सेंटर की जो दूरी होती है उसको हम लोग वी कहते हैं, राइट, वी ई लिख सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर यहाँ पे इमेज बनी है, मतलब ये जो ऑब्जेक्ट का काम कर रही है, यहाँ से इस लेंस की दूरी को आप लोग यू ई लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रही है, राइट। ये इसकी फोकल लेंथ एफ ई है, राइट। इसी तरीके से ये वाला हिस्सा, ये जो पूरी की पूरी आपकी दूरी है, ये आपकी एफ ओ कहलाएगी कि नहीं, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकल लेंथ है, राइट। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों ने सारा का सारा नाम दे दिया है। इसी तरीके से ये जो एंगल बना करके आएगी वो अल्फा होगा, यहाँ पे ये जो एंगल बनेगा वो बीटा होगा, क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूँ ये अल्फा एंगल जो है, सीधे जो लाइट आ रही है वो अल्फा एंगल बना करके आ रही है, और ये चूंकि यहाँ पर इस लाइन की वजह से हमें इमेज दिख रही है तो ये जो होगी बीटा होगी, यानी कि ये वाला जो एंगल होगा वो सबटेंडेड बाय इमेज होगा और ये वाला जो एंगल होगा वो सबटेंडेड बाय ऑब्जेक्ट होगा। राइट एक बार फिर से बता देता हूँ मैं, दूर कहीं एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, वहाँ से लाइट रे आती है, लेकिन वो पैरेलल आती हैं। पैरेलल आती है तो हमें पता है कि वो फोकल प्लेन पे जाकर के गिरेंगी। लेकिन इस बार क्या किया है, हम लोगों ने लेंस को थोड़ा सा एडजस्ट कर दिया है, पास ले आए हैं, जिसकी वजह से जो इमेज बने वो फोकल पॉइंट पे ना बने, राइट, उससे थोड़ा सा दूर बने, जिसकी वजह से हमें जो इमेज मिले वो डी पे मिल सके, मतलब डी दूरी पे मिल सके, राइट। तो ये जो इमेज बनी है इसने इस दूसरे वाले ऑब्जेक्ट के लिए क्या किया, ऑब्जेक्ट का काम किया। अब ऑब्जेक्ट का काम किया तो इसमें से भी लाइट रे निकलेंगी, पहली जो होगी वो पैरेलल जाएगी कुछ इस तरीके से, फोकस पॉइंट से गुजरेगी, दूसरी वाली जो होगी वो ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी। हम लोगों ने इसको पीछे बढ़ाया, इस तरीके से हमें एक इमेज मिल पाई। पहले जो इमेज बन रही थी वो आपकी इन्फिनिटी पे बन रही थी, तो इस तरीके से हमें ये चीज मिल गई। पिछले वाले केस में हम देख चुके हैं कि वहां पे इन्फिनिटी पे बन रही थी इमेज, राइट। अब करना कुछ नहीं है, इसके मैग्निफिकेशन को देखना है, यानी कि ये जो मेरी इमेज बनी है A double dash B double dash, आखिर इसका मैग्निफिकेशन है कितना। तो एंगुलर मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले से आप इजीली निकाल सकते हैं, एम इक्वल्स टू में angle subtended by the image upon में angle subtended by the object. अब एंगल जो है वो इमेज वाला एंगल जो है वो बीटा है और ऑब्जेक्ट वाला जो एंगल है वो अल्फा है, यानी कि एम इक्वल्स टू में बीटा अपॉन में अल्फा। अब चूंकि ये जो एंगल्स हैं बहुत छोटे हैं तो हम इन्हें टेंजेंट के रूप में लिख सकते हैं, जैसा कि हम लोग पहले भी कर चुके हैं, यानी कि टेन बीटा अपॉन में टेन अल्फा, राइट। अब इनकी हमें वैल्यू रखनी है। अब टेन बीटा की वैल्यू इस छोटे से ट्रायंगल से आप आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पर परपेंडिकुलर ये होगा और बेस ये होगा, क्योंकि हमें पता है कि टेन थीटा इक्वल्स टू में परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है। तो परपेंडिकुलर का मतलब मैंने यहाँ पे लिख दिया A dash B dash upon में इस बेस को हम लोग लिखेंगे यू ई। लेकिन ये जो यू ई होगा ये माइनस में होगा क्योंकि ये आई पीस के लिए लेफ्ट डायरेक्शन के अंदर, राइट। इसी तरीके से इसमें यानी कि टेन अल्फा के लिए ये वाला ट्रायंगल आप लोग लिख सकते हैं, और इस ट्रायंगल के अंदर जो परपेंडिकुलर होगा वो तो ए डैश बी डैश होगा ही, और जो बेस होगा वो आपका होगा एफ ओ। इसको एफ ओ लिख सकते हैं कि नहीं? कैसे लिख सकते हैं? क्यों? क्योंकि ये जो पूरा हिस्सा है ये एफ ओ ही तो है, लेकिन ये चूंकि ये पॉजिटिव में है क्योंकि राइट के लिए है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव लेंस की आप बात कर रहे हैं तो इस डायरेक्शन में है साइन कन्वेक्शन के हिसाब से, तो एफ ओ। तो यहाँ पे ए डैश बी डैश से ए डैश बी डैश जो है वो कैंसिल आउट हो गया, और जो वैल्यू निकल के आई वो निकल के आई माइनस का एफ ओ अपॉन में यू ई। ये हो जाता है फॉर्मूला। इसको थोड़ा सा और आप लोग सॉल्व कर सकते हैं कैलकुलेशंस के जरिए। कैसे कर सकते हैं? बहुत सिंपल है। हमें पता है कि जो हमारा लेंस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है वन अपॉन में वी ई, मान लिया मैंने V E minus one upon में U E is equal to में वन अपॉन में एफ ई। यहां से हमें वन अपॉन में यू ई की वैल्यू निकालनी है। क्यों? क्योंकि अगर आप इस फॉर्मूले में एफ ओ और वन अपॉन में यू ई को अलग करेंगे तो आप लोग आसानी से समझ पाएंगे। इस वन अपॉन यू ई की वैल्यू हमें निकालनी होगी, राइट। तो बिल्कुल निकाल सकते हैं इजीली। अगर देखिए थोड़ा सा सोच के देखिए, अगर हम लोग वी ई की जो वैल्यू है वो अगर हम लोग डी रख दे तो माइनस का डी रख दे तो कैसा रहेगा? क्यों रख दे माइनस का डी? क्योंकि जो इमेज बन रही है वो डी पे ही बन रही है, ठीक है। हमें तो डी पे क्लियर इमेज चाहिए, तो हम लोगों ने वीई की जगह अगर माइनस का डी रख दिया, माइनस का क्यों? क्योंकि लेफ्ट साइड में, क्योंकि वीई की बात हो रही है तो ये हमारा आई पीस की बात हो रही है, और आई पीस के लिए जो डी है वो लेफ्ट में है, तो माइनस का डी, राइट। इसी तरीके से यूई की जगह अगर मैं माइनस का यूई रख दूं, बहुत सिंपल है, क्योंकि ये यूई की जगह तो यूई रहेगा क्योंकि हमें यूई की वैल्यू निकालनी है, लेकिन चूंकि ये लेफ्ट में है इसलिए मैंने माइनस रखा है।
इसी तरीके से यहाँ पर एफ ई की जगह हम लोग एफ ई रखेंगे। अब आप पूछेंगे एफ ई माइनस में क्यों नहीं है? वेल ये सेकंड प्रिंसिपल फोकस है इसलिए माइनस में नहीं होगा, ये हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। तो यहाँ पर आप लोग वैल्यू को जो है सारी की सारी पुट करेंगे तो आप रखेंगे वन अपॉन में माइनस का डी प्लस वन अपॉन में यू ई, क्योंकि माइनस माइनस जो है वो प्लस हो गया, is equal to में वन अपॉन में एफ ई। अब चूंकि हमने वन अपॉन में यू ई की वैल्यू निकालनी है तो हम लोग इस डी को इधर भेज देते हैं, तो यानी कि वन अपॉन में U E is equal to में वन अपॉन में F E plus one upon में डी। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग वन अपॉन में एफ ई जो है वो कॉमन ले लेंगे कुछ इस तरीके से, वन अपॉन में U E is equal to one upon में एफ ई ब्रैकेट में आ जाएगा one plus F E upon में डी। अब इस चीज को देख के आपको कुछ याद आ रहा है? आपको याद होगा जब हम लोगों ने माइक्रोस्कोप की स्टडी की थी, जब humaneye की स्टडी की थी, तब भी हम लोगों ने ऐसा कुछ कैलकुलेट किया था डी के लिए, लीस्ट डिस्टेंस के लिए, याद है ना आपको? तो यहाँ पर हम लोगों ने वन अपॉन में यू ई की जो वैल्यू है वो कैलकुलेट कर ली है। तो अब इस वैल्यू को आप लोग इस पहले वाले फॉर्मूला के अंदर आराम से पुट कर सकते हैं, राइट। यहाँ पे वन अपॉन में यू ई की वैल्यू पुट कर सकते हैं इजीली। तो जब आप इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे तो ये पूरा माइनस में आएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा यू ई है वो माइनस में है, तो माइनस में एफ ओ अपॉन में एफ ई, मैं डायरेक्ट इसको इसके नीचे ले आया हूँ और ब्रैकेट में हो जाएगा one plus F E upon में डी। तो ये जो हमारा फॉर्मूला होगा वो होगा मैग्निफिकेशन के लिए। इस केस में जब आपकी इमेज जो है वो डी पे, यानी कि least distance of distinct vision के ऊपर बनेगी, यानी कि 25 सेंटीमीटर के ऊपर बनेगी, क्लियर बनेगी, आप इजीली देख सकते हैं, राइट। तो इस डिस्टेंस के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, बहुत बार यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे करना सिर्फ इतना होता है कि आपका जो लेंस है उसको आपको क्या है एडजस्ट करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स ये हो जाता है आपका टेलीस्कोप का एक और केस। I hope आपको टेलीस्कोप पूरा समझ में आया होगा। इससे पहले माइक्रोस्कोप और humaneye भी समझ में आई होगी, और ये हमारा आखिरी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट था इस कोर्स का। सो फ्रेंड्स I hope आपको समझ में आया होगा। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही होगी। इसके बाद भी आपको कोई क्वेरी आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, कोई दिक्कत आती है, फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए पूछिए। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next.